यहरबेंड का बिजनस शुरू करना कोई कटिन काम नहीं है और नाहीं इसमें कोई लंबी चौड़ी रकम ही खर्च होती है तो चलिए जानते हैं कि कैसे आप इस बिजनस को शुरू कर सकते हैं दो तरीके से शुरू किया जा सकता है यह बिजनस हेर बैंट बनाने का काम दो तरीके से शुरू कर सकते हैं पहला ये कि आपका मार्केट में उपलब रेडिमेट रबर रोल को खरीच सकते हैं और दूसरा ये कि आप अपना रबर रोल स्में ही मरना कर उसकी कटिंग करके रबर बैंड तयार करें इसके लिए आपको रबर बैंड यूनिट लगानी होगी इस तरह से आपको शुरू में प्रोडक्शन मेंगा पड़ेगा वो इसलिए कि इस काम में आने वाली कई मशीनों को लगाना होगा बाद में इस तरह के प्रोडक्शन से मुनाफ़ा अधिक मिल सकता है रेडिमेड रबर रोल से बैंड बनाने के लिए आपका केवल कटिंग मशीन और पाकिंग मशीन ही चाही होगी इसके लावा रबर रोल बनाकर बैंड बनाने के लिए आपको पूरी यूनिट ही लगानी होगी Hairband के business में जादा जंजट नहीं होता है Hairband के business का scope काफी अच्छा है इसमें मुनाफ़ा भी अच्छा मिलता है जंजट भी काफी कम है इसके लिए आपको एक machine के अवशक्ता होती है machine को चलाना इतना असान है कि कोई भी व्यक्ति एक बार चलाने का trick समझ ले तो वो असानी से चला सकता है इस machine को चलाने के लिए किसी तरह की train की जरूरत नहीं है यदि आप machine चलाना नहीं जानते तो जिस company से आप machine खरीदना चाहेंगे तो उसे बता दें कि machine चलाना नहीं आता वो company expert बंदे से आपको machine चलाना सिखा देंगे बहुत थोड़े समय में आप machine चलाना सीख जाएंगे इसके बाद आप सुएम ही machine चला लेंगे rubber band के business में मिल सकती है सहायता hair band का business तो अच्छा है लेकिन इसके साथ ही offices, मिठाई और अन्ने तरह की दुकानों में सामान की packing के लिए इस्तेमाल होने वाले rubber band का भी काम कर लिया जाए तो उस business में काफी लाब प्राप्त हो सकता है इन सारे कामों के लिए कुछ और machine की जरूरत पड़ती है तथा थोड़ी सी जगा और इस काम को शुरू करने के लिए जरूरत होती है अब आपको ये तैय करना है कि आपके एवल hair band का ही business शुरू करेंगे या सभी तरह के rubber band का business करना चाहेंगे कुटीर उद्यों के रूप में भी किया जा सकता है शुरू यदि महिलाओं के बाल में लगने वाले rubber band business करना चाहते हैं तो ये बहुत ही कम जगा और कम खर्चे में शुरू किया जा सकता है महिलाओं के rubber band भी दो तरह से बनाया जाते हैं एक rubber band nylon के धागे से बनाया जाते हैं जो machine से बनते हैं दूसरे hair band कपडों और अन्य सजावती धागे आदी से बनाया जाते हैं जोने हाथ और सिलाई की machine से बनाया जाता है इस तरह के rubber band बनाने का काम ग्री देव के रूप में शुरू किया जा सकता है जिसमें घरों में काम करने वाली महिलाओं को rubber band बनाने की training देकर घरों पर ही बनवा कर एकत्रित करके उनकी marketing करके बिक्री की जा सकती है चुकि महिलाओं द्वारा पार्ट टाइम में किया जाने वाला इक काम सस्ते दरों पर हो सकता है इसके लिए ना तो आपको कोई machine लगानी और ना ही किसी तरह का जंजट मोल लेना है डिजाइनर hairband की रहती है साधा डिमान अब आपको ये तैक करना है कि आप केवल महिलाओं के बालों में इस्तेमाल होने वाला hairband का business करना चाहते हैं या फिर सभी तरह की packing और अन्ने कामों में इस्तेमाल किये जाने वाले rubber band का business पारंपरिक hairband बनाने से आपका business एक सीमा तक ही चलेगा यदि आप अपने business को पंक लगाना चाहते हैं तो आपको अपने hairband की नई नई design इजाइन इजाद करनी होगी उनका प्रचार करना होगा आपकी design यदि market में उपलब्ध hairband की design से अलग हटकर होगी और customer उन्हें पसंद करेंगे तो आपका business अच्छा चलेगा Small scale से business शुरू करने में है फायदा बेतर होगा कि आप hairband बनाने का काम small scale में शुरू करें जैसे जैसे आपके product की demand बढ़ती जाए वैसे वैसे आप अपने business को आगे बढ़ाएं Small scale पर ये business आप साइट जॉब की तरह चला सकते हैं घर के एक कोने में cutting machine लगा कर आप बजार से रेडिमेट रबर होल लाकर उनकी cutting, packing करा कर मारकेट में sell कर सकते हैं इस काम में घर में रहने वाली महिलाई या परिवार के लोग आपकी सहायता कर सकते हैं ये cutting machine घर में आने वाली बिचली से ही चलती है और इस business के लिए कोई showroom नहीं खोलना पड़ता घर से ही बने-बनाए सामान की थोक और retail shop में सप्लाई करनी पड़ती है कानूनी प्रक्रिया के हैं double फायदे small skill का business करने के लिए शुरूब में किसी तरह की कानूनी प्रक्रिया की जरूरत नहीं होती जब लगे कि आपका business रफतार पकड़ने लगा है तो आपको फिर कानूनी प्रक्रिया पूरी करनी होगी इस कानूनी प्रक्रिया के double फायदे हैं पहला फायदा ये होगा कि आपको किसी कानूनी कारवाई का सामना नहीं करना पड़ेगा और दूसरा सरकार द्वारा समय समय पर जारी लापकारी समस्कीमों का फायदा मिल सकता है hairband business के लिए आपको कुछ कानूनी प्रक्रिया को पूरा करना होता है सबसे पहले आपको अपने phone का नाम चुनना होगा उसका registration कराना होगा इसके बाद आपको GST नंबर लेना होगा स्थानी नगर पालिका और नगर निगम से trade license लेना होगा परियावरण प्रमान पत्र भी लेना होगा इसके साथ ही लगूद्यों के लिए MSME से रिजिस्ट्रेशन कराना होगा इससे आपको सरकारी सुविधाएं और सबसीडी वाली स्कीम का फायदा भी मिल सकता है माल बेचने की है अलग कला हैरबेंड बनाना तो बहुत आसान है लेकिन इसको बाजार में बेचना बहुत बड़ी कला है क्योंकि हैरबेंड किसी अन्य प्रड़क्ट की तरह बाजार में आसानी से नहीं बेचा जाता इसको बेचने के लिए अलग तरह के रणनीती बनानी होती है Hairband का कोई brand नहीं होता है इसलिए इसको बेचना कठीन होता है इसको बेचने के लिए आपको retail business करने वालों से संपर्क करना होगा इसके लावा इन retailers को जो लोग supply करते हैं उनको खोच कर उनसे संपर्क करना होगा आपको अपने product की quality काफी अच्छी रखनी होगी और इस quality किसे भी कभी समझोता नहीं करना होगा तभी आपका माल अमार्केट में बिख सकेगा वरना एक बार खरीदने के बाद दूसरी बार आपके माल को देखते ही नहीं खरीदा जाएगा आप wholesale market में भी अपने product की supply कर सकते हैं इसे आप online भी बीच सकते हैं साथी business to business काम करने वाली website के जरीए बेच सकते हैं इसके लिए आपको India March, Trade India, Export India जैसी website में संपर्क करना होगा इसके अलावा आप Amazon, Flipkart, Snapdeal जैसे business to commerce कमपनियों से भी संपर्क कर सकते हैं इकमर्स वेबसाइट के मादम से माल बेचने में मुनाफ़ा कम मिलेगा क्योश कोशिश करें कि शुरू-शुरू में आप स्वेम अपने retailer तक अपना माल पहुंचाएं लागत का अनुमार ऐसे लगाए इस business को स्थापित करने के लिए कितनी लागत आएगी ये बात इस पर निर्भर करती है कि आप किस तरह का business शुरू करना चाहते हैं यदि आप अपने घर से ही small scale का business शुरू करना चाहते हैं तो आपको जगा के लिए अलगलग से किराया नहीं देना होगा यदि किराय पर ही जगा लेनी होगी तो आपको एक छोटा सा कमरा कहीं भी लेना होगा इसलिए ये कमरा भी आपको महंगा नहीं पड़ेगा आपको काम जहां शुरू करना है वहाँ एक बात का ध्यान रखना होगा कि बिजली की सप्लाइ अच्छी हो यानि बिजली कटोदी वाला एरिया ना हो इसके बाद आपको एक कटिंग और एक पाकिंग मशीन लगानी होगी बजट कम हो तो पाकिंग मशीन को लगाने से बचें यदि पाकिंग मशीन नहीं लगाते हैं तो आप ये बिजनस एक लाख रुपए से शुरू कर सकते हैं जिसमें एक वरकर और कच्चा माल भी शामिल है इसके अलावा यदि आप बड़ा बिजनस खुरना चाहते हैं तो उसमें हैर बैंड के अलावा रबर बैंड का भी बिजनस चलाना चाहते हैं और ये चाहते हैं कि आप अपने रबर हूल खुद ही बनाएं तो आपको इस तरह के बिजनस की लागत थोड़ी बढ़ जाएगी इसमें लगबग 3 लाख रुपे तक लग सकते हैं। मुनाफा आपके हुनर पर निर्फर करता है। अब बात आती है कि मुनाफा कैसे हो। ये बिजनस कुछ अलग तरह का है। इस बिजनस में माल बेशना बहुत ही कठिन काम है। एक बार आपके प्रोड़क्ट की मार्केट बन गई तो फिर आपको माल बेशने में कोई परशानी नहीं आएगी। जैसे जैसे आपका प्रोड़क्ट बाजार में जगा बनाता जाएगा वैसे वैसे आपके प्रोड़क्ट का दायरा बढ़ता जाएगा। बिजनस शुरू होने के कुछ समय बाद आपको अच्छा प्रॉफिट मिल सकता है। इसके अलावा मुनाफ़ा आपके बिजनस के तरीके पर भी टिपेंट करता है। यदि आप बाजार से रेडिमेड रबर होल लाकर केबल कटिंग करते हैं तो मुनाफ़ा कम होगा। यदि बिजनस के जानकार लोगों का कहना है कि इस बिजनस में लागत कम मुनाफ़ा अधिक है। और ये मुनाफ़ा 30-40 प्रतिश्यत तक हो सकता है। अपनी दुकान के स्टाफ को कैसे आसानी से मैनज़ करें। इसमें बिना किसी समस्या के आप हर एक करमचारी को उसका काम, चुट्टी, बोनस, परफॉर्मेंस, सैलरी आदी बता सकते हैं बस कुछ ही क्लिक्स में। खास बात ये है क्योंके स्टाफ काफी सारी लोगल भाशाओं में उपलब्ध है जैसे कि हिंदी, अंग्रेजी, तमि करें गूगल प्ले स्टोर से, औरके स्टाफ आपको डाउनोड करने का लिंक इस वीडियो के दिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखें। आपके बिजनस का सच्चा साथी